मेरे प्यारे देश्वासियों, नमस्कार, बीते सप्ता हमने एक ऐसी उपलब्दी हासिल की, जिसने हम सब को घर्व से भर दिया. अपने सुना होगा कि भारत ने पिछले सप्ता 400 बिलियन डॉलर, यानी 30 लाग करोड रुपिये के एक्सपोर्ट का टार्गेट हासिल किया है. पहली बार सुनने में लगता है कि ये अर्थ व्यवस्था से जुड़ी बात है, लेकिन ये अर्थ व्यवस्था से भी ज़्यादा भारत के सामर्थ, भारत के पोटेंशल से जुड़ी बात है. एक समय में भारत से एक्सपोर्ट का आंकड़ा कभी सो बिलियन, कभी डेड़ सो बिलियन, कभी दो सो बिलियन तक हुआ करता था. अब आज भारत चार सो बिलियन डॉलर पर पहुँश गया है. इसका एक मतलब ये है कि दुनिया भर में भारत में बनी चीजों की डिमान बढ़ रही है. दुसरा मतलब ये है कि भारत की सप्लाई चेहन दिनों दिन और मजबुत हो रही है. और इसका एक बहुत बड़ा संदेश भी है. देश विराड कदम तब उठाता है जब सप्नों से बड़े संकल्प होते हैं. जब संकल्पों के लिए दिन रात इमानदारी से प्रयास होता है. तो वो संकल्प सिद्ध भी होते हैं. और आप देखिए किसी व्यक्ति के जीवन में भी तो ऐसा ही होता है. जब किसी के संकल्प, उसके प्रयास, उसके सप्नों से भी बड़े हो जाते हैं. तो सफलता उसके पास खूद चल करके आती है. साथियों, देश के कोने कोने से नए ने प्रोड़क्ट जब विदेश जा रहे हैं, असम के हैला कांडी के लेदर प्रोड़क्ट हो, या उसमानाबाद के हैल्लूम प्रोड़क्ट, बिजापूर की फल सभिया हो, और चंदौली का ब्लैक राइस सबको एक्सपोर्ट बड़ रहा है. अब आपको लदाग की विश्व प्रसीत एप्रिकॉट दुबै में भी मिलेगी, और सबसे बड़ी बात ये, कि नए नए प्रोड़क्ट, नए देशों को भेज़े जा रहे हैं. जैसे हिमाचल उतराखन में पैदा हुए मिलेट्स, मोटे अनाज की पहली खेप डेनमार्क को निर्याद की गई. आंदर प्रदेश के कृष्णा और चितुर जिले के बंगन पनली और सुवन रेखा आम दक्षिन कोरिया को निर्याद की जे. त्रिपुरा से ताजा कढ़ल हवाई रास्ते से लंदन निर्याद की गई. और तो और पहली बार नागा लेंड की राजा मिर्च को लंदन बेजा गया. इसी तरह भालिया ग्यहों की पहली खेप गुजरात से केनिया और सिलंका निर्याद की गई. यानि अब आप दूसरे देशों में जाएंगे तो मेडिन इंडिया प्रोड़क्स पहले की तुलना में कहीं जादा नजर आएंगे. साथियों यह लिस्ट बहुत लंबी है और जितनी लंबी यह लिस्ट है उतनी बड़ी मेकिन इंडिया की ताकत है उतना ही विराट भारत का सामर्थ है. है और सामर्थ का अधार है हमारे किसान हमारे कारिगर हमारे बुनकर हमारे इंजीनियर हमारे लगू उद्यमी हमारा एमेसमी सेक्टर धेर सारे अलग अलग प्रोफेशन के लोग यह सब इसकी सची ताकत है इनकी मेहनत से ही चार सो बिलियन डालर के एक्सपोर्ट का लक्ष प्राप्त हो सका है और मुझे खुशी है कि भारत के लोगों का इस सामर्थ अब दुनिया के कौने कौने में नए पहुच रहा है जब एक एक भारत वासी लोकल के लिए वोकल होता है तब लोकल को ग्लोबल होते देर नहीं लगती है आईए लोकल को ग्लोबल बनाएं और हमारे उत्पादों की प्रतिश्टा को और बढ़ाएं साथियों मन की बात के स्रोताओं को यह जानकर भी अच्छा लगेगा कि गरेलु स्तर पर भी हमारे लगू उद्यमियों की सफलता हमें गर्व से भरने वाली है आज हमारे लगू उद्यमि सरकारी खरिद में गवर्नमेंट इमार्केट प्लेस यानि जैम के माध्यम से बड़ी भागीदारी निभा रहे हैं टेक्नोलोजी के माध्यम से बहुत ही ट्रांसपरेंट ववस्ता विक्सित की गई हैं पिछले एक साल में जैम पॉर्टल के जरिये सरकार ने एक लाग करोड रुपिय से जादा की चीजें खरिदी हैं देश के कोने कोने से करीब करीब सवा लाख लगू देमियों छोटे दुकानदारों ने अपना साम अगतान सरकार को सीधे बेचा है एक जमाना था जब बड़ी कंप्वनिया ही सरकार को सामान बेच पाती थी लेकिन अब देश बदल रहा है पुरानी विवस्ताएं भी बदल रही है अब छोटे से छोटा दुकानदार भी जैम पॉर्टल पर सरकार को अपना सामान बेच सक यही तो नया भारत है यह न केवल बड़े सपने देखता है बलकि उस लक्ष तक पहुंचेने का साहस भी दिखाता है जहां पहले कोई नहीं पहुंचा है इसी साहस के दम पर हम सभी भारतिय मिलकर आत्म निर्भर भारत का सपना भी जरूर पुरा करेंगे मेरे पहरे देख स्वास यो हाली में हुए पदम सम्मान समारों में आपने बाबा सिवानन जी को जरूर देखा होगा 126 साल के बुजुर की फूर्ति देखकर मेरी तरह हर कोई हरान हो गया होगा और मैंने देखा पलक जफकते ही वो नंदी मुद्रा में पढाम करने लगे मैंने भी बाबा शिवानन जी को जुक कर बार बार पढाम किया 126 वर्स की आयू और बाबा शिवानन की फिटनेस दोनों आजदेश में चर्चा का विशय है मैंने सोचिल मीडिया पर कई लोगों का कमेंट देखा कि बाबा शिवानन अपनी उम्र से चार गुना कम आयू से भी ज़्यादा फिट है वाकई बाबा शिवानन का जीवन हम सभी को प्रेजित करने बारा है मैं उनकी दिर्ग आयू की कामना करता हूँ उनमें योग के प्रती एक पैशन है और वे बहुत हेल्दी लाइफटाइल जीते हैं हमारी संस्कृति में सबको सौ वर्स के स्वस्त जीवन की शुबकामनाई दी जाती हैं हम साथ एप्रिल को विश्व स्वास्त दिवस मनाएंगे आज पुरे विश्व में हेल्थ को लेकर भारतिय चिंतन चाहे वो योग हो या आहिरुवेद इसके प्रती रुजान बढ़ता जा रहा है अभी आपने देखा होगा कि पिछले ही सप्ता कतर में एक योग कारिकम का आयुजर किया गया इसमें 114 देशों के नागरिकों ने हिस्सा लेकर एक नया वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया इसी तरह से आयुजर इंडस्ट्री का बाजार भी लगातार बड़ा हो रहा है। छे साथ पहले आयुजर से जुड़ी दवाईयों का बाजार 22,000 करोड रुपिय के आसपास का था। आज आयुजर मैनुफेक्टरिंग इंडस्ट्री एक लाग 40,000 करोड रुपिय के आसपास पहुँच रही है। यानि इस ख्षेत्र में संभावनाय लगातार बढ़ रही है। स्टार्ट अप वर्ल में भी आयुज आकर्षन का विशे बनता जा रहा है। साथ क्यों हेल्थ सेक्टर के दूसरे स्टार्ट अपस पर तो मैं पहले भी कई बार बात कर चुका हूँ। लेकिन इसमार आयुज स्टार्ट अपस पर आपसे विशेस तौर पर बात करूंगा। एक स्टार्ट अप है कपिवा। इसके नाम में ही इसका मतलब चिपा है। इसमें क का मतलब है कफ, पी का मतलब है पित और वा का मतलब है वात। यह स्टार्ट अप हमारी परंपराओं के मताबिक हेल्दी इटिंग हैबिट्स पर आधारीत है एक और स्टार्ट अप निरोग स्ट्रीट भी है आयुरुवेद हेल्थ केर इकोसिस्टिम में एक अनूठा कंसेप्ट है इसका टेक्नोलोजी डिवन प्लेटफॉर्म दुनिया भर के आयुरुवेदा डॉक्टर्स को सीधे लोगों से जोड़ता है पचास हजार से अधिक प्रेक्टिशनर्स इससे जुड़े हुए हैं इसी तरह आत्रे इनोवेशन एक हेल्थ केर टेक्नोलोजी स्टार्ट अप है जो होलिस्टिक वैलनेस के ख्षित्र में काम कर रहा ह इकजोरियल ने नकेवल अर्ष्वगंधा के उपयोग को लेकर जागरुता फैलाई है बलकि टॉप क्वालिटी प्रोड़क्शन प्रोसेस पर भी बड़ी मात्रा में निवेश किया है क्योर वेदा ने जड़ी भुटियों के आधुनिक शोध और परंपरिक ज्ञान के संगम से होलिस्टिक लाइप के लिए डायेटरी सप्लिमेंट्स का निर्मार किया है साथियों अभी तो मैंने कुछ ही नाम गिनाये हैं ये लिस्ट बहुत लंबी है ये भारत के युवा उद्ध्यमियों और भारत में बन रही नई संभावनाओं का पतीख है मेरा हेल्थ सेक्टर के स्टार्ट अप और विशेशकर आयू स्टार्ट अप से एक आगरह भी है आप ऑनलाइन जो भी पॉर्टल बनाते हैं जो भी कंटेंट क्रेट करते हैं वो सयुक्त राष्ट्र द्वारा मन्यत्रा प्राप्त सभी भाशाओं में भी बनाने का प्रयास करें दुनिया में बहुत सारे ऐसे देश हैं जा अंग्रेजी ने इतनी बोली जाती हैं और ना ही इतनी समझी जाती हैं ऐसे देशों को भी ध्यान में रखकर अपनी जानकरी का प्रचार प्रसार करें मुझे विश्वास हैं भारत के आयू स्टार्ट अप्स बहतर क्वालि सीधा समंध स्वच्छता से भी जुड़ा है मन की बात में हम हमेशा स्वच्छता के आग्रेईयों के प्रहासों को जरूर बताते हैं ऐसे ही एक स्वच्छा अग्रेई हैं चंद्रकिशोर पाटील जी ये महराष्ट में नासिक में रहते हैं चंद्रकिशोर जी का बहुत गहरा है वो गोदावरी नदी के पास खड़े रहते हैं और लोगों को लगातार नदी में कुड़ा कच्रा नव फैकने के लिए प्रेरित करते हैं उन्हें कोई ऐसा करता दिखता है तो तुरंत उसे मना करते हैं इस काम में चंदर किशोर जी अपना काफी समय खर्च करते हैं शाम तक उनके पास ऐसी चीजों का धेर लग जाता है जो लोग नदी में फैकने के लिए लाए होते हैं चंदर किशोर जी का ये प्रयास जागुरुकता भी बढ़ाता है और प्रेरिना भी देता है इसी तरह एक और स्वच्छाग रही है ओडिसा में पुरी के राहुल महाराणा राहुल हर अभीवार को सुबह सुबह पुरी में तीर्थ स्थरों के पास जाते हैं और वहां प्लास्टिक कच्रा साफ करते हैं वो अब तक सैंकडो किलो प्लास्टिक कच्रा और गंदकी साफ कर चुके हैं पूरी के राहुल हो या नाशिक के चंदर किशोर ये हम सब को बहुत कुछ सिखाते हैं नागरी के तौर पर हम अपने कर्तवियों को निभाएं चाहे स्वच्चता हो पोशन हो या फिर टिका करण इन सारे प्रयासों से भी स्वस्त रहने में मदद मिलती हैं मेरे प्यारे देश्वाचियों आईए बात करते हैं किरला के मुपट्टम स्री नारायनन जी की उन्होंने एक प्रोजेक्ट की शुरुवात की है जिसका नाम है पौट्स फर वाटर अफ लाइफ आप जब इस प्रोजेक्ट के बारे में जानोगे तो सोचेंगे कि क्या कमाल क काम है कि मुपट्टम स्री नारायन जी गर्मी के दौरान पसू पक्षियों को पानी की दिक्कत ना हो इसके लिए मिट्टी के बरतन भाटने का अभ्यान चला रहे हैं गर्मियों में वो पशुपक्षों की इस परिशानी को देखकर खुद भी परिशान हो उड़ते थे फिर उन्होंने सोचा कि क्यों नवक खुद ही मिट्टी के बरतन बाटने शुरू कर दे तकि दूसरों के पास उन बरतनों में सिर्फ पानी भरने का ही काम रहे को पार करने जा रहा है अपने अभियान में एक लाखवा बरतन वो गांदी जी द्वारा स्थापीत साबर्मती आस्रम में दान करेंगे अजब गर्मी के मौसम ने दस्तक दे दी हैं तो नारायन जी का यह काम हम सब को जरूर प्रेरित करेगा और हम भी इस गर्मी में हमारे पशू पक्षी मित्रों के लिए पानी की व्यवस्था करेंगे साथियों मैं मन की बात के स्रोताओं से भी आगर करूँगा कि हम अपने संकल्पों को फिर से दोराए पानी की एक एक बुंद बचाने के लिए हम जो भी कुछ कर सकते हैं वो हमें जरूर करना चाहिए इसके अलावा पानी की रीसाइकलिंग पर भी हमें उतना ही जोर देते रहना है घर में इस्तिमाल किया हो जो पानी गमलों में काम आ सकता है गार्णिंग में काम आ सकता है वो जरूर दोबारा इस्तिमाल किया जाना चाहिए थोड़े से प्रयास से आप अपने घर में ऐसी व्यवस्थाइं बना सकते हैं रहिमदाज जी सद्यों पहले कुछ मकसद से ही कहकर गए है कि रहिमन पानी राखिये बिन पानी सबसुन और पानी बचाने के इस काम में मुझे बच्चों से भावत उमीद है स्वच्चता को जैसे हमारे बच्चों ने अंदूरन बनाया बैसे ही वो वाटर वारियर बनकर पानी बचाने में मदद कर सकते हैं साथियों हमारे देश में जल सवरक्षन जल स्तोतों की सुरक्षा सद्यों से समाज के स्वभाव का हिस्सा रहा है मुझे खुशी है कि देश में बहुत से लोगों ने वाटर कंजर्वेशन को लाइफ मिशन ही बना दिया है जैसे चैन्ने के एक साती है अरुन क्रश्नमूर्ती जी अरुन जी अपने इलाके में तालाबों और जीलों को साब करने का अभियान चला रहे हैं उन्होंने एक सो पचास से जादा तालाबों जीलों की साब सफाई की जिम्मेदारी उठाई और उसे सभलता के साथ पूरा किया इसी तरह महाराष्टर के एक साती रोहन काले है रोहन पैसे से एक HR प्रोफेशनल है वो महाराष्टर के सेंक्रो स्टेप्पिल्स यानि सीडी वाले पुराने कुओं के सरवक्षन के मुहीम चला रहे हैं इनमें से कई को ये तो इस सेंक्रो साल पुराने होते हैं और हमारी वरास्त का हिस्सा होते हैं सिकंदराबाद में बंसिलाल पेट कूआ एक ऐसा ही स्टेप्पिल है बरसों की उपिक्षा की कारण इस स्टेप्पिल मिट्टी और कच्रे से ढंग गया था लेकिन अब वहां इस स्टेफ पेल को पुनर्जीवित करने का अभ्यान जन भागिदारिशे शुरू हुआ है। साथियो मैं तो उस राज्य से आता हूँ जहां पानी की हमेशा बहुत कमी रही है। गुजरात में इन स्टेफ पेल्स को भाव कहते हैं। गुजरात जैसे राज्य में भाव की बड़ी भूमी का रही है। इन कुओं या बावडियों के सवरक्षन के लिए जलमंदिर योजना ने बहुत बड़ी भूमी का निवाई। पुरे गुजरात में अनेकों बावडियों को पुनर्जीवित किया गया। इससे इन इलाकों में वाटर लिवल को बढ़ाने में भी काफी मदद मिली है। ऐसे ही अभ्यान आप भी स्थानिय स्थर पर चला सकते हैं। चेक्डम बनाने हो, रेन वोटर हार्वेस्टिंग हो, इसमें इंडिविजल प्रहास भी एहम है और कलेक्टिव एफर्ट भी जरूरी है। जैसे आज़ादि के अमरुत महसों में हमारे देश के हर जिले में कम से कम 75 अमरुत सरोवर बनाए जा सकते हैं। कुछ पुराने सरोवरों को सुधारा जा सकते हैं, कुछ नए सरोवर बनाए जा सकते हैं, मुझे विश्वास हैं, आप इस दिशा में कुछ न कुछ प्रयास जरूर करेंगे। मेरे प्यारा देश वासियों, मन की बात, उसकी एक खुबसूरती ये भी हैं, कि मुझे आपके संदेश बहुत सी भाशाओं, बहुत सी बोलियों में मिलते हैं। कई लोग माई गौव पर अडियों मेसेज भी भेजते हैं। भारत की संस्कृती, हमारी भाशाओं, हमारी बोलियां, हमारे रहेंसें, खान-पान का विस्तार, ये सारी विविदेदाएं, हमारी बहुत बड़ी ताकत हैं। पूरब से पश्चिम तक, उत्तर से दक्षिन तक, भारत को यही विविदेदा एक करके रखती हैं, एक भारत स्रेश्ट भारत बनाती हैं। इसमें भी हमारे एतिहासिक स्थलों और पावरानिक कथाओं दोनों का बहुत योगदान होता है। आप सोच रहे होंगे कि यह बात मैं अभी आपसे क्यों कर रहा हूं। इसकी वज़य है माधरुपूर मेला। माधरुपूर मेला कहां लगता है, क्यों लगता है, कैसे यह भारत की विविदेदा से जुड़ा है, यह जानना मन की बात के सुरुताओं को बहुत इंटरस्टिंग रगेगा। साथियो, माधरुपूर मेला गुजरात के पूरबंदर में समंदर के पास माधरुपूर गाउं में लगता है, लेकिन इसका हिंदुस्तान के पूर्वी छोर से भी नाता जुड़ता है, आप सोच रहे होंगे कि ऐसा कैसे संबव है, तो इसका भी उत्तर एक पौरानिक कथा से ही मिलता है, कहा जाता है कि हजारों वर्ष पूर्व भगवान स्री कृष्ण का विवा नौर्थ इसकी राजकुमारी रुक्मनी से हुआ था, ये विवा पौर्वंदर के माधवपूर में संपन हुआ था और उसी विवा के प्रतिक के रुप में आज भी वहां माधवपूर मेला लगता है, इश्ट और वेश्ट का ये गहरा नाता हमारी धरोहर है, समय के साथ अब लोगों के प्रयात से माधवपूर मेले में नई नई चीजे भी जूड रही है, हमारे हाँ कन्या पक्ष को घराती कहा जाता है, और इस मेले में अब नौर्थ इश्ट से बहुत से घराती भी आने लगे हैं, एक सब्ता तक चलने वाले माधवपूर मेले में नौर्थ इश्ट के सभी राज्यों के आर्टिस्ट पहुंचते हैं, हैंडिक्राप से जुड़े कलाकार पहुंचते हैं और इस मेले की रौनक को चार चांद लग जाते हैं, एक सब्ता तक भारत के पूरब और पश्चिम के संस्कृतिकों का इमेल ये माधवपूर मेला एक भारत स्रेश्ट भारत की बहुत सुन्दर मिसाल बना रहा है, मेरा आप से आग रहें, आप भी इस मेले के भारे में पड़ें और जानें, मेरे पैरे देश्वासियों, देश में आजहादी का अमृत महोत सव अब जन भागेदारी की नई मिसाल बन रहा है, कुछ दिन पहले 23 मार्च को सहीद दिवस पर देश के अलग-अलग कौने में अनेज समारो हुए, देश ने अपनी आजहादी के नायक नाईकाओं को याद किया, स्रद्धापुर्वग याद किया, इसी दिन मुझे कोलकता के विक्टोरिया मेमोरियल में विपलवी भारत गैलेरी के लोकारपन का भी अवसर मिला, भारत के वीर करांतिकारियों को सरद्धानली देने के लिए ये अपने आप में बहुत ही अनूठी गैलेरी है, यदि अवसर मिले तो आप इसे देखने इन दोनों ने ही भारतिय समाज पर अपना गहरा प्रभाव छोड़ा हैं, ये महान विभूत्या है, महातमा फुले और बाबासाब आंबेड कर, मातमा फुले की जैनती 11 अपरिल को हैं, और बाबासाब की जैनती ही, हम 14 अपरिल को मनाएंगे, इन दोनों ही महापुरुशो बेदभाव और असमानता के खिलाब बड़ी लड़ाई लड़ी महात्मा फुले ने उस दौर में बेटियों के लिए स्कूल खोले कन्या शिशु हत्या के खिलाब आवाज उठाई उन्होंने जल संकर से मुक्ति दिराने के लिए भी बड़े अभियान चलाए साथियों महात्मा फुले की इस चर्चा में सावित्रवाई फुले जी का भी उलेक उतना ही जरूरी है सावित्री भाई फुले ने कई सामाजिक समस्ताओं के निर्माण में बड़ी भूमी का निभाई एक सिक्षी का और एक समाज सुधार के रूप में उन्होंने समाज को जागरुग भी किया और उसका होसला भी बढ़ाया दोनोंने साथ मिलकर सत्य सोधक समाज की स्थापना की जन जन के शसक्ति करन की प्रयास किये हमें बाबा साब आमबैड करके कारियों में भी महात्मा फुले के प्रभाव साब दिखाई देते हैं वो कहते भी थे कि किसी भी समाज के विकास का आकलन उस समाज में महिलाओं की स्तिति को देख कर किया जा सकता है। महात्मा फूले, सावित्री बाई फूले, बाबा साब आमबेड करके जीवन से प्रेना लेते हुए, मैं सभी माता, पिता और अभिवावकों से अनुरोद करता हूँ कि वे बेटियों को जरूर पढ़ाएं। बेटियों का स्कूल में दाखला बढ़ाने के लिए कुछ दिन पहले ही कन्या, शिक्षा, प्रवेश उत्सव भी शुरू किया गया है। जिन बेटियों की पढ़ाई किसी वजह से छुट गई हैं, उन्हें दोबारा स्कूल लाने पर फोकस किया जा रहा है। या दिल्ली में बाबा साहब का महापरी निर्वान स्थल मुझे सभी जगहों पर, सभी तिर्थों पर जाने का सौभागी मिला है। मैं मन की बात के स्थोताओं से आगर करूँगा कि वे महत्मा फूले, सावित्री बाई फूले और बाबा साब अमबेडकर से जुड़ी जगहों के दर्शन करने जुरूर जाए। आपको वहां बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। मेरे प्यारे देश्वासियो, मन की बात में इस बार भी हमने अनेक विश्यों पर बात की। अगले महिने बहुत से परवत्योहार आ रहे हैं। कुछी दिन बाद ही नवरात्र हैं। नवरात्र में हम ब्रत, उप्वास, शक्ति की साधना करते हैं, शक्ति की फूजा करते हैं। यानि हमारी परंपनाये हमें उल्लास भी सिखाती हैं और सैयम भी। सैयम और कब भी हमारे लिए परवई ही है। इसलिए नवरात्र हमेशा से हम सभी के लिए बहुत विशेश रही हैं। नवरात्र के पहले ही दिन गुड़ी पड़वा का परव भी हैं। अप्रेल में ही इश्टर भी आता है और रमजान के पवित्र दिन भी शुरू हो रहे हैं। हम सब को साथ लेकर अपने परव मनाएं। भारत की विवित्ता को ससक्त करें। सब की यही कामना है। इस बार मन की बात में इतना ही। अगले महिने आपसे नए विश्व के साथ फिर मुलागात होगी। बहुत बहुत धन्यवाद।